एवरीवन, पिछले क्लास में हम लोग आपको बताए थे कि बॉक्स टाइप solarcooker जो है वह कैसे ऑपरेट होता है, ठीक है, और उसका कंस्ट्रक्शन क्या है, वर्किंग क्या है, हर एक चीज़ हमने बॉक्स टाइप के बारे में पढ़ा था, उसका एडवांटेज भी देखा था और डिसएडवांटेज भी देखा था। जब हम लोग classification of a solarcooker पढ़ रहे थे तो वहाँ पे हमने आपको टाइप बताया था कि कितने प्रकार के, अ, solarcooker होते हैं। उसमें से आज हम लोग दूसरा पढ़ेंगे Parabolic solarcooker, ठीक है। देखो, अ, Parabolic solarcooker कहने से क्या मतलब है कि इसका जो आप रिफ्लेक्टर यूज करेंगे वो हमारा पैराबोलिक शेप में रहेगा, है ना। क्या, क्या रहेगा? पैराबोलिक शेप में रहेगा। जैसे कि आपने बॉक्स टाइप solarcooker यूज किया था तो उसमें जो कुकर था ओवरऑल कह ले कि एक बॉक्स हम यूज कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे हम लोग क्या यूज कर रहे हैं, पैराबोलिक टाइप का रिफ्लेक्टर यूज कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कि अब बोलिएगा सर पैराबोलिक जैसा घर में आप देखे होंगे डिश एंटीना होगा या बड़ा बड़ा छत्ता टाइप से आता था, उतना बड़ा बड़ा भी यूज होता है डिपेंडिंग अपॉन कैपेसिटी कह लीजिए कि कितने लोग का खाना आपको सर्व करना है या कितने लोगों का बनाना है। अगर छोटा बनाना है तो आपको छोटा रिफ्लेक्टर लेना पड़ेगा, तो वो आप किसी और साइज का ले सकते हैं, है ना। आ, मतलब अलग अलग साइज का आता है, जितने लोग का बनाना है उस हिसाब से आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक। तो एक एक चीज़ इसमें भी हम आज पढ़ेंगे कि, अ, जो पैराबोलिक रिफ्लेक्टर कह लीजिए या Parabolic solarcooker होता है वो होता क्या है, उसका कंस्ट्रक्शन क्या है, उसका वर्किंग क्या है, है ना, हर एक चीज़ के बारे में हम पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करने से पहले मैं कुणाल लक्ष्य के ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत करता हूं, ठीक। आते हैं हम लोग पैराबोलिक रिफ्लेक्टर पे। ध्यान दीजिएगा, जो Parabolic solarcooker है, ठीक है, Parabolic solarcooker है, ये एक्चुअली में क्या है, इसको हम लोग कंसंट्रेटिंग solarcooker भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? कंसंट्रेटिंग solarcooker. ध्यान दीजिएगा, ये आपको ऑब्जेक्टिव में पूछेगा कि कौन से solarcooker को हम कंसंट्रेटिंग solarcooker कहते हैं, क्लियर है। या इसी को आप कह सकते हैं कि हम लोग सोलर डिश कुकर भी कहते हैं। बताए थे डिश एंटीना, डिश के शेप में हम बोल रहे थे, इसलिए हम क्या बोल रहे हैं कि जो Parabolic solarcooker होता है उसको क्या बोलते हैं, कंसंट्रेटिंग solarcooker भी कहते हैं, मतलब पैराबोलिक कंसंट्रेटिंग solarcooker, या फिर आप इसको कह सकते हैं सोलर डिश कुकर। यहां तक चल गया आपका, पता चल गया होगा। देखो इसमें क्या होता है कि हम एक शेप बनाए, आगे कंस्ट्रक्शन भी आपको दिखाएंगे, एक पैराबोलिक शेप में बनाते हैं और उसी में हम पॉट होल्डर वगैरह बना देते हैं जिसमें कि हम पॉट वगैरह को रख सकते हैं, जिसको कि आप बर्तन बोलते हो, उस बर्तन को हम रख देते हैं और सारा सनलाइट स्ट्राइक करता है किस पे, तो पैराबोलिक रिफ्लेक्टर पे, ठीक है। और या कह लो कि वहां से क्या होगा, सनलाइट जो है डायरेक्टली आपका कंसंट्रेट करेगा कहाँ पे, तो उसके फोकल पॉइंट पे, ठीक है। वो कहाँ पे रिफ्लेक्ट करेगा, उसके फोकल पॉइंट पे। जब उसके फोकल पॉइंट की आप बात करते हो तो वहां पे हम को क्या करना है, एक्चुअली में इसका पर्पस क्या है, फूडिंग के लिए ही हम लोग कुकिंग के लिए कर रहे हैं कि किसी प्रकार से हमारा खाना बन के रेडी हो जाए, है ना, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में, कोई पैसा नहीं लगे आपको, कोई फ्यूल का खर्च नहीं लगे या कोई इलेक्ट्रिसिटी का बिल नहीं लगेगा, यही ना चाहेंगे।
तो जो फोकस पॉइंट होगा ना उसके ऊपर आप कह लीजिए, उसी फोकस पॉइंट पे, ना कि ऊपर, हम लोग क्या करेंगे, पॉट को रख देंगे और सारा सन लाइट जो होगा डायरेक्टली रिफ्लेक्ट करके फोकल पॉइंट पे जाएगा, जहाँ की पॉट रखा हुआ है वह क्या होगा, गर्म होगा और खाना बन के आपका तैयार। समझ में आया इतना बात? तो यही चीज़ है, आगे हम डिस्कस करें। जैसे देखिए यहाँ पे जो आपका Parabolic Solar Cooker है, this is also called as concentrating solar cooker and solar dish cooker. ध्यान दीजिएगा, ऑब्जेक्टिव में आपको पूछा जा सकता है ये चीज, मैं रिपीट कर रहा हूं इस चीज को, ठीक है, अंडरलाइन भी कर दे रहा हूं। This type of a cooker are very much used in all over the world due to the faster cooking ability, है ना। जब आप कंपैरिजन करेंगे किससे, बॉक्स टाइप solarcooker से, तो कंपैरिजन टू जब आप कंपैरिजन करेंगे ना तो solar box type of cooker के कंपैरिजन में ये जो पैराबोलिक रिफ्लेक्टर कुकर होगा, इसमें जो मतलब कुकिंग का आप स्पीड कह लेते हैं एक तरह से, मतलब जल्दी बनेगा, तेजी से खाना आपका बन सकता है। जो टाइम बॉक्स कुकर में चार घंटा लग रहा था, पाँच घंटा लग रहा था, वो रिफ्लेक्टर कुकर में हमारा या पैराबोलिक कुकर में कितना लगेगा, दो घंटा, ढाई घंटा, कुछ इस तरह से टाइम जो होता है क्या होता है, रिड्यूस हो जाता है। चलो इसको हम देखते हैं, देखो क्या होगा इस चीज को। जैसे देखो ये हमारा है एक प्रकार का क्या, पैराबोलिक रिफ्लेक्टर कह लो या पैराबोलिक कुकर हम कह लें। इसको देखो, समझ लो इसको, डायग्राम आपको मैं बताऊंगा कौन सा बनाना है। पहले ये समझ लो कि होता कैसा है ना, फिर जब एक बार दिमाग में बैठ जाएगा, जब एक बार दिमाग में बैठेगा ना तो फिर डायग्राम खुद ब खुद बन जाएगा, कोई ज़रूरत आपको नहीं है याद करने का। देखो यहाँ पे अगर आप देख रहे होगे, यही है, ये हमारा क्या है, Parabolic cooker, solar dish cooker, ठीक है। देखो यहाँ पे ये जो है, हमने आपको क्या बोला था, ये है आपका क्या, एक छत्ता जिसको बोल रहे थे डिस एंटीना टाइप से, ये है ना, हाँ ठीक है। उसके ऊपर देखो ये कुछ ऐसा स्टैंड बना हुआ है, है ना, क्या बना हुआ है, कुछ ऐसा स्टैंड टाइप से बना हुआ है। ये जो है आपका यहाँ पे ये पूरा का पूरा स्टैंड है, ठीक है। नीचे तक आप ध्यान से अगर देख पा रहे होगे तो ये सब पूरा आपका क्या है, स्टैंड ही है, ठीक है। यहाँ पे आप ध्यान दो, ये वाला जो पोर्शन है ये आपका है पॉट, जिसमें कि आप कुकर पॉट को रखोगे, पॉट होल्डर कह सकते हो इसको, क्या कह सकते हो, पॉट होल्डर, ठीक है ना। पॉट माने बर्तन, बर्तन को रखने के लिए हम एक सपोर्टिंग स्ट्रक्चर टाइप से हम बनाए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये हमारा पूरा इस एरिया, इस एरिया को, ये जो ऊपर वाला एरिया है, इसको हमें क्या करना है ना, आ, मतलब कोटिंग कर देना। हाँ बोलेगा सर कोटिंग क्या होता है, पेंटिंग, ठीक है। अच्छा पेंटिंग करेंगे तो ध्यान दो, क्या हम ब्लैक कलर से पेंट कर सकते हैं? नहीं, ब्लैक कलर से अगर आप पेंट करते हो तो सारा का सारा सनलाइट क्या करेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। लेकिन क्या हमें यहाँ पे एब्जॉर्प्शन चाहिए? क्या ऐसा हम करेंगे कि ये जो रिफ्लेक्टर है वो एब्जॉर्ब करे? बिल्कुल भी नहीं, जैसा कि हम solarcooker में कर रहे थे। तो यहाँ पे हमें एब्जॉर्प्शन करना नहीं, हमें क्या चाहिए, यहाँ हमें, हमें ऐसा चाहिए कि सनलाइट जो है पूरा का पूरा क्या हो, रिफ्लेक्ट कर जाए, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ से सनलाइट आएगा, ठीक है, यहाँ से सनलाइट यहाँ आया और ये रिफ्लेक्ट करके यहाँ पे आ जाए, फिर यहाँ से सनलाइट आए और फिर ये रिफ्लेक्ट करके ऐसे यहाँ तक चले आए, फिर ऐसा आए, फिर यहाँ पे रिफ्लेक्ट करके कुछ इस तरह से चले, समझ पा रहे हो? और ये हमारा कहाँ पे रखा होगा, फोकल पॉइंट पे। पहले बताएँ, सबको इस तरह से हम बना रहे हैं कि सारा का सारा सोलर लाइट जो होगा या जो सोलर रेडिएशन होगा या जो सोलर रे होगा, सबका सब क्या होगा, ऐसे आएगा और यहाँ से रिफ्लेक्ट करके यहाँ पे पहुँच जाएगा। और यहाँ जब पहुँच जाएगा तो यहीं पे तो आप बर्तन रखे हो, जैसे ही बर्तन वहाँ पे रखा रहेगा धीरे धीरे क्या होगा, गर्म होना स्टार्ट हो जाएगा। और जब गर्म हो जाएगा तो आराम से आप उसमें जो भी चाहो बनाना बना सकते हो, चावल बनाना है, दाल बनाना है, चिकन मटन जो बनाना है बना सकते हो। इवन एट फ्राइंग भी पॉसिबल है इसमें, आप चाहो तो तल के पूरी निकाल सकते हो, खा सकते हो, जो भी आप यहाँ पे फूड मतलब कुकिंग के लिए आइटम होगा ना, आप इस वाले solarcooker में बना सकते हो। जैसे कि जो बॉक्स टाइप solarcooker था उसमें हम लोग देख रहे थे कि कुछ डिसएडवांटेज था, जैसे फ्राइंग करने वाला जो भी सामान था वो हम नहीं कर सकते थे, रोटी बनाना होता तो बॉक्स टाइप में नहीं बन पा रहा था, लेकिन यहाँ चाहोगे तो आराम से बना सकते हो, ठीक है ना। तो ये क्योंकि ओपन है ना, यहाँ सारा का सारा क्या हो रहा है, लाइट को रिफ्लेक्ट कर रहे हैं किसी फोकस पॉइंट पे, एक पॉइंट पे, तो आराम से वहाँ पे हीटिंग हमको ठीक ठाक मिल जा रहा है। और वहाँ से हम क्या करेंगे, आराम से डेफिनेटली वहाँ पे हम कोई भी आइटम जो है आपका खाने का वो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, प्रिपेयर कर सकते हो। तो ओवरऑल यही आपका वर्किंग होता है। जब हम इधर की बात करते हैं, ये वाला सब पोर्शन देखो क्या है, ये वाला पोर्शन की अगर आप बात करोगे ना, देखो ये पोर्शन सारा का सारा आपका हो just like a supporting structure, एक तरह से मान लो कुर्सी, जैसे कुर्सी क्या हो गया, एक तरह जब आपको बैठना रहेगा तो एक तरह से आपको सपोर्ट किया हो, आप बैठ पाए आराम से, ठीक। इसके लिए आप कह सकते हो कि ये नीचे वाला सब का सब क्या हो गया, कुर्सी हो गया, सपोर्टिंग स्ट्रक्चर हो गया। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ट्राइफर्केट पाइप है, मतलब एक पाइप टाइप से आपको बोले, यहाँ से लेके आपको एक सपोर्ट टाइप से बना दिए। ये आपका देख लो, ये क्या है, पाइप रिंग है, ये वाला हम बनाए हैं। अरे इसको सपोर्ट देने के लिए कुछ ना कुछ तो चाहिए ना, तो वही चीज हम यहाँ पे क्या किए हैं, सपोर्ट दिए हैं, ठीक है। अब आगे अगर हम बढ़ते हैं, देखो ये वाला हो गया एक्सपेंशन पाइप। थोड़ा सा अगर हमको आ, मतलब एक्सपेंशन मतलब हम जब ट्रैकिंग की बात करेंगे, बता रहे हैं आपको कि हम इसको थोड़ा सा इधर कर सकते हैं, इधर कर सकते हैं, जैसे हम चाहें इसको टेढ़ा कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू सन, ठीक है ना, बताते हैं, ठीक। उसके बाद ये ब्रैकेट हो गया सपोर्ट के लिए। अच्छा, ये जो हम एक्सपेंशन पाइप की बात करें वो क्या है, देखो आपको पता है कि जो सन होगा, जो सोलर रेडिएशन होगा, वह तो वेरिएशन रहेगा उसमें, मतलब सूर्य कब सुबह में देखोगे पूर्व की ओर है तो शाम में देखोगे पश्चिम की ओर है, तो मतलब क्या है, सूर्य हमारा रोटेट कर रहा है, सूर्य के अंदर मूवमेंट है, डेफिनेटली जो सोलर एनर्जी होगा उसके अमाउंट में भी क्या होगा, वेरिएशन होगा, है ना। तो इसके लिए हम यहाँ पे कह सकते हैं ना, ये जो एक्सपेंशन पाइप है और यहाँ पे हम ट्रैकिंग यूज कर सकते हैं, इसी के लिए हम एक्सपेंशन पाइप दिया हुआ है, ठीक है। कि अगर मान लिया जाए कि सोलर लाइट अभी मान लो कहीं पे मिल रहा है, जैसे हम इसको इस प्रकार से सेट किए, सोलर रेडिएशन इधर से आ रहा था, चलो ये सही है हमारे लिए, लेकिन अगर मान लिया खाना बनाना और इधर से सोलर रेडिएशन आ रहा है तो क्या करेंगे, इसको तो इधर मोड़ना पड़ेगा ना, समझ रहे हो? बट जब भी आप इसको रोटेट करोगे, ध्यान रहे कि जिस डायरेक्शन में सन होगा उसी डायरेक्शन में क्या होगा, इसका रोटेशन होगा। समझे मेरी बात को? जिस डायरेक्शन में सन होगा उसी डायरेक्शन में इसको आपको रखना है, उसी की ओर रखना है, है ना, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सोलर एनर्जी इसको मिल पाए। और जब आप मूवमेंट कर रहे होगे ना इसको, तो एक चीज़ का हमेशा ख्याल रखना भैया, इस ये वाला चेंजेस नहीं आना चाहिए, इसका हमेशा जो फोकल पॉइंट होगा वो उसमें वेरिएशन नहीं है। जैसे ही बदलेगा इसका मतलब है कि सनलाइट का जो, अ, सोलर एनर्जी होगा वह भी अलग-अलग जगहों पे पड़ना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमेशा जो है सोलर एनर्जी डेफिनेटली या जो सोलर रेडिएशन है रिफ्लेक्ट करके हमेशा जो पॉट होल्डर है वहां पे जाना चाहिए, ठीक है। चलो तो यहां तक समझ में आया, आगे बढ़ते हैं। देखो अगर हम आगे बढ़ते हैं, देखो ये डायग्राम देखो, ये भी सेम डायग्राम है आपका, थोड़ा सा चेंजेस है, डिजाइन तो चेंज हो ही सकता है, बहुत सारा है, अलग-अलग चीज आप देखोगे बनाया जा सकता है, अलग-अलग, जैसे मोबाइल ही आप देख रहे हो तो मोबाइल का ही आप देखते होगे अलग-अलग डिजाइन बनाया जाता है, कुछ अलग-अलग शेप में बनाया जा रहा है, सही है। तो यहाँ पे भी इसको अलग-अलग तरीके से हम डिजाइन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये डायग्राम आपको बनाना है, ठीक है ना, ये डायग्राम आपको बनाना है, अपने नोटबुक में ये डायग्राम आप बना लीजिएगा, अच्छे से बनाइएगा, ठीक। अब देखिए इसमें भी एक्चुअली में क्या है, नथिंग, हमको नहीं लग रहा है कोई चेंजेज है। ये वाला पोर्शन को अगर आप देख पा रहे हो, ये वाला, तो ये हमारा एक तरह से क्या होगा, रिफ्लेक्टर, और बाकी ये सब हमारे किसके लिए है, तो सपोर्ट के लिए, ठीक है, ताकि इसको हम रखेंगे तो कहीं ओके बाद। इसके बाद ये देखो एक तरह से क्या हो गया, स्टैंड हो गया, जिसको कि हम कुर्सी का नाम दिए थे, ये एक तरह से स्टैंड हो गया। और यहाँ पे हम लोग क्या किए हैं, पॉट होल्डर लगा दिए, पॉट होल्डर जिसमें कि हम पॉट को रखेंगे, है ना, कंटेनर जिसको बोल रहे हैं, जिसमें कि हमको खाना बनाना रहेगा, तो यहाँ पे रख देंगे, क्वाइट सिंपल। बाकी आपका देखो ये चीज हम लिख रहे हैं पैराबोलिक मिरर, कहने का क्या मतलब है, ये जो रहेगा आपका होल्डर, ये जो आपका है सॉरी रिफ्लेक्टर, इस रिफ्लेक्टर के ऊपर आपने क्या किया है, मतलब कोटिंग कर दिया कह लो, या तो मिरर यूज कर लो, या फिर एल्युमिनियम का फा-, मतलब, अ, कोटिंग करना है तो एल्युमिनियम का कोटिंग भी कर सकते हो, जो कि सनलाइट को क्या करे, रिफ्लेक्ट कर दे, है ना, ना कि एब्जॉर्ब करे। तो ये आप यूज कर सकते हो, इसलिए हम इसको क्या बोल रहे हैं, पैराबोलिक मिरर। बाकी ये रैक है, rack is nothing but what, same कह सकते हो, ये सपोर्टिंग स्ट्रक्चर हो गया हमारा, ठीक है। चलिए तो ये डायग्राम आप बना लीजिएगा। बाकी ये देखिए आपका रोटेशन के लिए है कि किस डायरेक्शन में जा रहा है, उस हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। ट्रैकिंग के लिए अब इसमें है मॉडिफिकेशन, देखो बहुत ज़्यादा किया जा रहा है कि ऑटोमेटिक ट्रैकिंग भी अगर आपको चाहिए तो वो भी कर सकते हो, मैनुअली ट्रैकिंग भी चाहिए, अ, ट्रैकिंग भी चाहिए तो भी कर सकते हो, है ना। मैनुअली के लिए आपको करना पड़ेगा, खुद से करना पड़ेगा। और जब ऑटोमेटिक की बात करोगे तो आप वहाँ पर टेम्परेचर सेंसर लगा सकते हो कि जितना कम टेम्परेचर है, ज़्यादा टेम्परेचर है, उसके हिसाब से आपका वो धीरे धीरे क्या होगा, मूवमेंट होता रहेगा। जस्ट लाइक सूर्यमुखी का फूल देखे हो, सुबह में हो जाता है किधर, पूरब, मतलब सूर्य की दिशा में। अब फिर जब शाम में होता है तो हो जाता है पश्चिम, माने जब फिर पश्चिम में सूर्य चला जाता है, तो जिधर सूर्य रहेगा उधर की ओर क्या होता है, वो फेस करके रखता है। यहाँ पे भी वही कॉन्सेप्ट यूज होता है, ठीक। चलिए तो ये डायग्राम आप बना लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, इसका थ्योरी का पार्ट जो होगा कंस्ट्रक्शन में क्या क्या है। जैसे देखो यहाँ पे ध्यान दो, आ, ये देखो ये भी हमारा क्या है, solarcooker ही है, ठीक। सोलर पूरे को हम बोल रहे हैं solarcooker, ना कि हम इसको बोल रहे हैं, ध्यान रखना इस चीज को। ये जो ओवरऑल पूरा है ना, ये पूरा, वो पूरा का पूरा solarcooker ही है, है ना। तो ये पूरा का पूरा पैराबोलिक रिफ्लेक्टर ही है। ये देखो ये पूरा आपका दिख रहा होगा यहाँ पे, ठीक। ये सब आपका क्या है, रिफ्लेक्टर है। आराम से कहीं भी सनलाइट आएगा यहीं पर फोकस करेगा, यहाँ आएगा यहीं फोकस करेगा। चाचा को देख लो यहाँ पे छत्ता लगा के खड़े हैं, ठीक है। ये हो गया यहाँ। अब ये कंटेनर का भी एक खासियत है, ये नॉर्मल कंटेनर आपका नहीं रहता है। नॉर्मल कंटेनर कहने से क्या मतलब है, जो आपका, जो कन्वेंशनल टाइप कुकिंग में आप यूज करते हो, जो घर में आप बना रहे हो, उससे थोड़ा अलग रहता है। अंतर क्या रहता है, अंतर ये रहता है ना कि इसका जो बाहरी सरफेस है ना, ये कुकर का जो बाहरी सरफेस है या जो बर्तन आप रख रहे हो उसका बाहरी सरफेस ब्लैक कलर से पेंटेड रहता है। पूछो क्यों ब्लैक कलर से पेंटेड? सेम मैंने बताया था, ताकि अधिक से अधिक सोलर रेडिएशन को क्या कर सके, एब्जॉर्ब कर सके। समझ में आ रही बात? तो ये जो हमारा ये पॉट है, ये जो कंटेनर होगा, उसका बाहरी सतह हमारा ब्लैक कलर से क्या रहेगा, पेंट किया हुआ रहेगा। और ब्लैक कलर से पेंट किया रहेगा तो जितना सनलाइट रिफ्लेक्ट होकर के यहाँ पहुंचेगा सबको क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। जब सोच लो कि सारा सनलाइट यहाँ पे एब्जॉर्ब करेगा तो हीटिंग भी क्या होगा, ज़्यादा हो जाएगा। इसका एक डिसएडवांटेज हो जाता है, इसका टेम्परेचर जो है ना 250 डिग्री से भी ज़्यादा हो जाता है। तो क्या होता है ना, खाना जलने का पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहता है, तो हमें ध्यान रखना पड़ता है, इसको हमेशा केयर करना पड़ेगा कहीं ऐसा ना हो कि खाना जल जाए, ठीक है ना। तो ये था आपका। चलो आगे एक और देखो, मैं आपको दिखाता हूँ, होप सो समझ पाओगे। देखो यहाँ पे भी देखो, ये भी आपका क्या है, पैराबोलिक रिफ्लेक्टर ही है, ठीक है। ये भी क्या है आपका, पैराबोलिक रिफ्लेक्टर है, आराम से देख सकते हो। देखो ये आपका क्या है, पॉट होल्डर है, जिसमें कि आप बर्तन को क्या करोगे, रख दोगे। बाकी आप देखो ये सब आपको जो दिख रहा है, ये सब आपका अरेंजमेंट कर लीजिए, सपोर्टिंग स्ट्रक्चर है। और ये वाला जो पोर्शन आप देख रहे हो, ये वाला हमारा क्या हो गया, रिफ्लेक्टर हो गया। क्वाइट सिंपल, क्लियर है। तो इस प्रकार से आप भी चाहोगे ना तो घर में आप छोटे माइनर प्रोजेक्ट जिसको बोलते हैं ना, या फिर छोटा-छोटा टाइप से आप बनाकर चेक कर सकते हो। हम चाहेंगे कि आप बनाइएगा, अगर बन जाता है तो बताइएगा कि हाँ सर हम बनाए थे और खाना हमारा बन रहा था इसमें, ठीक है। चलिए देखिए ये भी एक प्रकार का solarcooker ही है आपका, कौन सा, पैराबोलिक टाइप ही। यहाँ पे भी आप देखिए सेम आपका छतरी टाइप से यूज किया हुआ है, है ना। नीचे से कोई मतलब नहीं है हमको, आ, ठोस होना चाहिए, ध्यान रखना है कि, और ऐसा भी रहना चाहिए जो कि रस्टिंग वस्टिंग ना लग जाए ऐसा, ठीक है ना। अब तो कोटिंग करके रखना है। बाकी ये आपका क्या हो गया, सपोर्टिंग स्ट्रक्चर। यहाँ पे अगर आप ध्यान दीजिएगा, ये वाला हमारा क्या हो गया, पॉट होल्डर हो गया, जिसमें कि हम बर्तन को रखेंगे। समझ में आया? तो क्या होता है पैराबोलिक रिफ्लेक्ट, आ, कुकर, ये क्लियर हो रखा होगा कि किस प्रकार से ये अरेंज किया जाता है, किस प्रकार से, आ, मतलब होता है, किस प्रकार से बनाया जा सकता है। चलो आते हैं आगे। अब हम बात कर लेते हैं उसके कंस्ट्रक्शन का। इतना देर से मैं जो बता रहा था, समझाने की कोशिश किया था, अब इसको, अ, लिख लो आप, ठीक है ना। लिख लो कहने का मतलब है कि आप नोट्स जो है ना साथ साथ बनाते चलते हो तो ठीक है, नहीं तो आपको मिल जाएगा, साथ में अटैच किया हुआ भी है तो वहाँ से भी आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लिखना किस तरीके से ये ध्यान, ध्यान देना।
पैराबोलिक पूछेगा, ये मत समझना कि नहीं पूछेगा। बॉक्स टाइप और पैराबोलिक रिफ्लेक्टर दोनों में से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट रहेगा, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। जब हम इसके कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं, सेम इसी स्टेप से लिखना, कंस्ट्रक्शन फिर वर्किंग। सामने वाला भी पढ़े तो थोड़ा लगेगा अच्छा अच्छा लिखा है, बढ़िया लिखा है, तो मतलब he can put more marks, ठीक है। आते हैं कंस्ट्रक्शन पे। देखिए, the basic construction of a parabolic solar cooker is shown above. ऊपर अभी हम लोग दिखा दिए थे, जो डायग्राम बनाने के लिए बोला था मैंने आपको, वो आप बना लीजिएगा, राइट। उसके बाद हम बढ़ते हैं, it has following main components. इसके पास जो है ना, मेन मेन कंपोनेंट क्या है, मैं उसका नाम बताता हूँ। जो नेमिंग है सिर्फ उतना ध्यान रखना है और उसी के बारे में हम यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहे हैं, ठीक। आइए, सबसे पहले आपने क्या देखा था, reflecting structure, the most important thing, reflecting structure in the sense आप क्या बोल सकते हो, रिफ्लेक्टिंग मिरर, जिसको कि आप यूज किए थे, है ना। देखिए इसमें क्या लिख सकते हैं इसमें, अब बहुत आसान है, बहुत सिंपल लैंग्वेज में लिखा हुआ है, मुझे नहीं लगता है कि आप नहीं समझोगे। Mainly all the concentrating solar cooker are made with parabolic shape, ठीक है। किस शेप में बनाया जाता है, तो पैराबोलिक शेप में बनाया जाता है, ठीक है, ठीक है ना। कैसा शेप में बनाया जाता है, पैराबोलिक शेप में। Reflecting material can be anodised aluminium sheet या रिफ्लेक्टिंग मिरर। कहने का क्या मतलब हुआ, देखो कहने का ये मतलब हुआ जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस आप लोग बना रहे हैं, जहां से कि सोलर लाइट रिफ्लेक्ट कर रहा है कहाँ पे, फोकस पॉइंट पे, तो वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस कैसा हुआ, या तो आप एल्युमिनियम कोटिंग लगा दो, है ना, एल्युमिनियम कोटिंग मतलब एल्युमिनियम का पेंट चढ़ा दो, जैसे कि तांबा पे देखते होगे आप कलर उसका पीला हो जाता है, देखने में कंफ्यूजन हो जाता है, उस पर सोना का पानी चढ़ा दिया जाता है, सोना पे हीरा का पानी चढ़ा दिया जाता है, वो सब क्या है, कोटिंग है, है ना, लेयर चढ़ा हुआ रहता है, ना कि हीरा रहता है। तो यहाँ पे भी आप जो भी आप मटेरियल यूज़ कर रहे हैं पैराबोलिक रिफ्लेक्टर के लिए, उसके ऊपरी सतह पे आप क्या करो, कोटिंग कर दो, है ना, coating in the sense paint कर दो, किसका, तो एल्युमिनियम का, या फिर आप एल्युमिनियम सीट चाहो तो आराम से उस पर चिपका दो, है ना। उसके बाद या तो आप चाहो तो रिफ्लेक्टिंग मिरर भी आप वहां लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर, यहां तक तो समझ में आ गया होगा। चलो आगे बढ़ते हैं, देखिए क्या करेगा उसके में आगे हम देखते हैं। This will reflect all the sun rays to focal point of the parabola. क्या बोला, जो, अ, पैराबोला होगा फोकल पॉइंट, ठीक है ना, फोकल पॉइंट, अ, होगा, जो पैराबोला का जो फोकल पॉइंट होगा उस पे सारा सनलाइट क्या करेगा, रिफ्लेक्ट करेगा। समझ में आई बात, यही सब मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी, बस लिखना रह गया था। अ, तो, अ, सारा क्या करेगा, रिफ्लेक्ट कर देगा। जैसे ही फोकस पॉइंट पे पहुंचेगा तो क्या होगा, अधिक से अधिक एनर्जी मिलने लगेगा, it means अधिक से अधिक हीटिंग होने लगेगा, है ना। आगे लिख लीजिए, solar cooker has aperture diameter of 1.4 metre and focal length 0.28 metre. The temperature is about साढ़े तीन सौ से पाँच सौ डिग्री। ध्यान दीजिए इस चीज को, ठीक है।
देखिए कहा जा रहा है कि ये जो है आपका 0.28 मीटर और टेम्परेचर जो है साढ़े तीन सौ से 500 डिग्री तक चला जा रहा है और एपर्चर डायमीटर जो है 1.4 मीटर है। ध्यान दीजिएगा ये डेटा है, याद रखने का कोई ज़रूरत नहीं है, अलग-अलग डिज़ाइन में ये बना हुआ रहता है, ठीक है, अलग-अलग डिज़ाइन में ये बना हुआ रहता है, क्लियर है ना। तो इसको याद नहीं रखना है, बट हाँ ये ध्यान रखिएगा कि ये टेम्परेचर हमारा कितना होता है, साढ़े तीन सौ से 500 डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है, ठीक है ना। आगे देखते हैं, दूसरा आप इसमें कह सकते हैं, दूसरा था, आ, हाँ ये आप दूसरा कह लीजिए, जो कंस्ट्रक्शन वाला पार्ट था, पहला आपने देख लिया। दूसरा है आपका सपोर्ट स्ट्रक्चर। सपोर्ट स्ट्रक्चर मतलब जिसके ऊपर की रखा हुआ रहेगा, है ना, जिसके ऊपर की जो कंप्लीट Parabolic Cooker है वो उसके ऊपर क्या होगा, रखा रहेगा, ठीक है, वही चीज है सपोर्ट स्ट्रक्चर। देखिए दिस इज द स्ट्रक्चर, यह एक प्रकार का स्ट्रक्चर है on which the complete Parabolic Cooker rest and perform its operation. Rest मतलब रखना, जो कंप्लीट स्ट्रक्चर हो गया या कंप्लीट Parabolic Cooker जो हो गया इसी स्ट्रक्चर के ऊपर रखा हुआ है, जो नीचे आपने देखा था, है ना, देखा ना, देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो, ये हमारा क्या हो गया, ये भी एक प्रकार से क्या है, स्ट्रक्चर ही है, ये स्ट्रक्चर हो गया, इसी के ऊपर तो रखा हुआ था ना, है ना, ये स्ट्रक्चर हो गया, ठीक। चलो आगे हम बढ़ते हैं। हाँ देखिए उसके बाद कहा जा रहा है, कहा जा रहा है it must have rigid structure. Rigid मतलब का ठोस होता है भैया, ठीक है, इसको ठोस होना चाहिए। अब ऐसा नहीं कि आप रखे और तुरंत गिर जाए, खाना बनाने के लिए आप रखे और गिर जाए, तो, अ, उतना भी आप लचर पचर जिसको बोलते हो वैसा नहीं होना चाहिए, है ना, ठोस होना चाहिए ताकि जो कुकर रखा हो उसको प्रॉपरली सपोर्ट दे सके, है ना। Uh, to withstand the higher wind velocity and also it should be protected, है ना, it should be protected with the, uh, corrosion resistance painting, ठीक है। आगे बता देते हैं आपको हम, एक मिनट। देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो आपने स्ट्रक्चर बनाया वो ठोस होना चाहिए, क्योंकि आप जब ओपन एरिया में रखोगे तो आपको नहीं पता है कि कितना तेज हवा चल रहा है, कितना सोलर एनर्जी मिल रहा है, ये सब तो पता नहीं रहेगा। तो चा-, तो चूँकि, अ, जो है इसको हाई विंड वेलोसिटी भी रहे तो वहाँ पे बना रहे। अरे भाई अब मान लो कहीं पिकनिक बनाने के लिए आप चले गए इस कुकर को लेके, ठीक है, पिकनिक मनाने गए, वहाँ पे आंधी तूफान है, उस पर खाना बनाने आ रहा है, हवा थोड़ा स्पीड ठीक, अ, तेज़ है, हवा का जो वेलोसिटी है वो थोड़ा तेज़ है, है ना, और उसी बीच में आपको खाना भी बनाना है, मतलब सोलर रेडिएशन है प्रॉपर, लेकिन फिर भी हवा का जो, अ, स्पीड है, वेलोसिटी है, वो थोड़ा क्या है, तेज़ है, समझ पा रहे हैं। तो तेज़ रहेगा तो इसको तो उड़ा के लेके जाएगा ना, तो ऐसा भी तो नहीं आप खाना बनाने के लिए डाले उसमें पता चला कहीं और है वो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो वही चीज़ यहाँ पे बोला है कि it must have rigid structure to withstand the higher wind velocity and also it should protected. ठीक स्ट्रक्चर को हमें बचा के भी रखना है, ऐसा नहीं क्योंकि ओपन एरिया में है तो रस्ट होने का पॉसिबिलिटी क्या होगा, बढ़ा हुआ रहेगा, ज़्यादा रहेगा। सो इसलिए बोला जा रहा है कि उसको क्या करना है, पेंट करके रखना है या कोट करके रखना है। जीआई भी यूज कर सकते हो, galvanised iron, SS stainless steel चाहो तो आप, सपोर्ट के लिए बता रहा हूँ भाई, ताकि ठीक ठाक सपोर्ट बना रहे।
The proper pot holder is provided at the focus of a parabola. कहने का क्या मतलब हुआ, एक जो होल्डर है आपका, देखो यहाँ पे मैंने दिखाया था, यहाँ पे देखो ये चीज आपको दिख रहा है, आ जाओ इधर आ जाओ, ये देखो ये क्या है हमारा पॉट होल्डर है। क्या है ये? पॉट होल्डर है। ये चीज हमारा क्या है, एक रखा रहना चाहिए, एक बना होना चाहिए, ताकि उसमें हम जो पॉट है, कंटेनर है, उसको रख सकें। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तीसरा पॉइंट अगर हम बात करें तो वो है हमारा ट्रैकिंग मैकेनिज्म। ठीक है, कौन सा है? ट्रैकिंग मैकेनिज्म। अब ट्रैकिंग मैकेनिज्म से क्या मतलब, मैंने बोला था अकॉर्डिंग टू सन, चूंकि सन जो है वैरी कर रहा है, इधर से उधर मूव कर रहा है, तो उसके हिसाब से रेडिएशन भी इधर से उधर होगा, सोलर का रे जो है मूव करेगा। इस वजह से हम क्या करें, ट्रैकिंग यूज करें। तो वहाँ पे या तो आप ऑटोमेटिक ट्रैकिंग भी प्रोवाइड करवा सकते हो, या फिर मैनुअली अगर करना है तो आप मैनुअली ट्रैकिंग भी दे सकते हो। क्लियर है यहाँ तक? चलो इसको लिख दो। जब ट्रैकिंग में आपको देखो क्या क्या लिखना है, it's quite simple, बहुत आसान है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा वास्ट है। देखो ट्रैकिंग में क्या है, tracking mechanism, this type of a solar cooker require continuous tracking along with the rotation of a sun. जिधर सन रहेगा उस डायरेक्शन में इसको रहना चाहिए, मतलब उसको फेस, उस साइड में फेस रहना चाहिए। समझ रहे हैं बात को? अगर मान लीजिए सन इधर है तो रिफ्लेक्टर कुछ इधर ऐसा रहना चाहिए, तब भी सनलाइट आएगा, यहाँ पे रिफ्लेक्ट करेगा and again it will go on the container. ठीक है ना। So there is automatic tracking और मैनुअल ट्रैकिंग इज प्रोवाइडेड। मतलब मैनुअल करने के लिए आप उसमें चक्का वक्का लगा सकते हो, है ना, चक्का लगा सकते हो, जिसकी वजह से थोड़ा मूवमेंट जो है वो आसान हो जाए। ठीक है ना। तो यहाँ तक हो गया आपका, समझ गए होंगे यहाँ पे कि क्या है आपका पैराबोलिक रिफ्लेक्टर। यहाँ तक हमें नहीं लग रहा है कि कोई समझने में परेशानी हो रही होगी आपको। ठीक है, तो हम एक काम करते हैं ना, हाँ यहाँ तक मैं देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़े तो हम ये काम करते हैं, वीडियो थोड़ा ज़्यादा लंबा हो जाएगा, सो इसलिए हम ऐसा करते हैं कि कंस्ट्रक्शन तक रहते हैं, वर्किंग हम अगले क्लास में देख लेंगे, है ना, या कर ही लें क्या? अच्छा एक और रह गया था कंस्ट्रक्शन में, चलो इसको भी देख लो, आगे देखो तो, चलो चलो देख ही लेते हैं आगे थोड़ा सा। देखो एक यहाँ पे रह गया आपका कौन सा, वर्किंग पॉट है ना, वर्किंग पॉट नहीं है, cooking pot, sorry cooking pot कह सकते हो या कंटेनर भी कह लेते हैं। ठीक, कंटेनर के बारे में मैंने आपको क्या बताया था, जो कुकिंग पॉट होगा या जो कंटेनर होगा उसका एक्सटर्नल सरफेस कैसा रहेगा, ब्लैक रहेगा। मतलब बाहर में जो आप जैसे कोई भी बर्तन देखते हो, कुकर देखते हो ना, तो कुकर का जो बाहर वाला सरफेस है ना उसको सबको पेंट कर देना है ब्लैक कलर से, का है, ताकि अधिक से अधिक सोलर रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर सके। ठीक है, पहला चीज़ तो ये था। अच्छा, कंटेनर या जो पॉट होगा उसको आप रखोगे कहाँ, कहाँ रखोगे, जहां पे आपने पॉट होल्डर दिया था। ठीक है, और अब पॉट होल्डर कहाँ था, तो जो पैराबोलिक रिफ्लेक्टर है उसके फोकस पॉइंट पे। क्यों? ताकि अधिक से अधिक सोलर रेडिएशन वहां पे मिल पाए, रिफ्लेक्ट होकर के वहां पे पहुंच पाए, यही था ना। चलो आगे देख लेते हैं इसको। देखो कुकिंग पॉट में क्या है, At the focus point of a parabola the heat is maximum, right? क्यों मैक्सिमम होगा? क्योंकि सारा का सारा सोलर रेडिएशन, सन रेज होगा वो रिफ्लेक्ट करके कहाँ चला जाएगा? फोकस पॉइंट पे। Due to the concentration of a sun rays. सही बोला, सन रेज जो है कंसंट्रेट हो रहा है, फोकस हो रहा है कहाँ पे? उसके फोकल पॉइंट पे, इसलिए वहाँ का हीट जो होगा क्या होगा? मैक्सिमम होगा। The cooking pot is kept at the focal point so that maximum heat can be utilise. जो कुकिंग पॉट है वो कहाँ रखा हुआ है? तो पॉट होल्डर में, उसके फोकस पॉइंट पे। क्यों? ताकि मैक्सिमम हीट एनर्जी क्या हो सके वहां पे यूटिलाइज हो पाए, है ना, अधिक से अधिक जो, अ, सोलर एनर्जी होगा वह यूटिलाइज कर सके। आगे बढ़ते हैं। In this type of cooker temperature go beyond 250 degree Celsius. ठीक है, इस प्रकार का कुकर में टेम्परेचर मैंने क्या बताया था, बहुत अधिक रहता है भाई, इसके ऊपर अभी बताया था 350 से 500। ध्यान देना, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ बियॉन्ड 250 डिग्री सेल्सियस, ये जो है आपका बियॉन्ड 250 डिग्री सेल्सियस है, इसको ध्यान रखिएगा, ये ऑब्जेक्टिव में काम आएगा। 250 से ज्यादा रहता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Due to this it can be used for frying also. जो पूरी तलने वाला बात बताए थे, पूरी आराम से उसमें तल सकते हो, खाना बनाने वाला जो भी आइटम होगा, रोस्टिंग वोस्टिंग सब इसमें हो सकता है, है ना। तो यहाँ पे आप बना सकते हो। It is painted with black colour so that maximum solar energy could be absorbed. मैंने बोला था, देखो पूरा पॉट का नहीं बात कर रहे कि पूरा पॉट जो है आपका ब्लैक कलर से होना चाहिए, है ना, पूरा पॉट ब्लैक कलर से होना चाहिए, ऐसा मैंने नहीं बोला, ठीक है ना। क्या बोला, बाहर वाला जो सरफेस है, जो एक्सटर्नल वाला सरफेस, एक्सटर्नल सरफेस, वो होना चाहिए ब्लैक कलर से पेंट। समझ रहे बात को? वो कैसा होना चाहिए, ब्लैक कलर से पेंट। क्यों? ताकि अधिक से अधिक सोलर एनर्जी एब्जॉर्ब हो सके, ताकि अधिक से अधिक हीटिंग मिले और खाना आपका यूं चुटकी में बन के तैयार हो जाए। अब चुटकी में <laughs> बन के तैयार नहीं होगा, टाइम लगेगा। It means ऐसा नहीं है कि जो कन्वेंशनल टाइप आप गैस यूज करते हो ना, वैसा तो नहीं होगा टाइम, लेकिन हाँ comparison to box type solar cooker इसमें टाइम क्या होगा, कम लगेगा। क्लियर है? तो सपोर्टिंग स्ट्रक्चर भी आपका हो गया, ठीक है, और उसके बाद कुकिंग पॉट हो गया, राइट, रिफ्लेक्टर भी हो गया। तो जो कंस्ट्रक्शन का मेन मेन पार्ट था ना, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। पॉट होल्डर हो गया, सपोर्टिंग स्ट्रक्चर हो गया, रिफ्लेक्टर हो गया, और फिर आप कह लो कि, अ, कंटेनर, ये वर्किंग, अ, कुकिंग पॉट जो है ये हो गया। तो ये सबको कंस्ट्रक्शन में आप लिख सकते हो, ठीक है। तो आज हम इतना ही रखेंगे, अगले लेक्चर में हम देखेंगे, अ, वर्किंग, कि इसका वर्किंग कैसा होता है। चलिए, तो होप सो आपको समझ में आया होगा कि किस प्रकार से पैराबोलिक रिफ्लेक्टर का कंस्ट्रक्शन होता है। वर्किंग भी सेम है, ऐसा नहीं कि बहुत अलग है, जैसा कि आपने बॉक्स टाइप में देखा था ना, वैसा ही यहाँ पे भी मैं आपको बताऊंगा, बहुत आसान है, समझ जाओगे, ऐसा नहीं है कि नहीं समझोगे, ठीक है ना। तो आज हम इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।